ओम शांति। आज की मुरली का अव्यक्त डेट है सत्रह पाँच नाइनटीन सिक्सटी नाइन की जादू मंत्र का दर्पण। इस अव्यक्त मिलन के मूल्य को जानते हो? अव्यक्त रूप में मिलना और व्यक्त रूप में मिलना दोनों में फ़र्क है। अव्यक्त मिलन का मूल्य है व्यक्त भाव को छोड़ना। यह मूल्य जो जितना देता है उतना ही अव्यक्त अमूल्य मिलन का अनुभव करता है। अभी हरेक अपने से पूछे कि हमने कहाँ तक और कितना समय दिया है। वर्तमान समय अव्यक्त स्थिति में स्थित होने की ही आवश्यकता है, लेकिन रिजल्ट क्या है वो हर एक खुद भी जान सकता है और एक दो के रिजल्ट को भी अच्छी रीति परख सकते हैं। इसलिए अव्यक्त स्थिति की जो आवश्यकता है उनको पूरा करना है। अव्यक्त स्थिति की परख आप सभी को जीवन में क्या होगी वह मालूम है। उनके हर कर्म में एक तो अलौकिकता और दूसरा हर कर्म करते कर्मेंद्रियों से अतीन्द्रिय सुख की महसूसता आएगी। उनके नयन चैन, उनकी चलन अतीन्द्रिय सुख में हर वक्त रहेगी। अलौकिकता और अतीन्द्रिय सुख की झलक उनके हर कर्म में देखने में आएगी, जिससे मालूम पड़ेगा यह व्यक्त में होते अव्यक्त स्थिति में स्थित है। अगर यह दोनों ही चीज़ें अपने कर्म में देखते हो तो समझना चाहिए कि अव्यक्त स्थिति में स्थित है। अगर नहीं है तो फिर कमी समझ पुरुषार्थ करना चाहिए। अव्यक्त स्थिति को प्राप्त होने के लिए शुरू से लेकर एक स्लोगन सुनाते आए हैं। अगर वह याद रहे तो कभी भी कोई माया के विघ्न में हार हो नहीं सकती। ऐसा सर्वोत्तम स्लोगन हर एक को याद है। हर मुरली में भिन्न भिन्न रूप से वो स्लोगन आता ही है। मन मना भव, हम बाप की संतान है, यह बच्चों ने जवाब दिया। वह तो है ही, लेकिन पुरुषार्थ करते करते जो माया के विघ्न आते हैं उन पर विजय प्राप्त करने के लिए कौन सा स्लोगन है? स्वर्ग का स्वराज्य हमारा जन्म सिद्ध अधिकार है और संगम के समय बाप का खजाना जन्म सिद्ध अधिकार है। इस स्लोगन को भूल गए हो, अधिकार भूल गए हो तो क्या होगा? हम किस किस चीज़ के अधिकारी है वो तो जानते हो, लेकिन यह भी चीज़ हमारा जन्म सिद्ध अधिकार है। जब अपने को अधिकारी समझेंगे तो माया के अधीन नहीं होंगे। अधीन होने से बचने के लिए अपने को अधिकारी समझना है। पहले संगम युग के सुख के अधिकारी है और फिर भविष्य में स्वर्ग के सुखों के अधिकारी है। तो अपना अधिकार नहीं भूलो। जब अपना अधिकार भूल जाते हो तब कोई ना कोई बात के अधीन होते हो, और जो पर अधीन होता है वे कभी भी सुखी नहीं रह सकता। पर अधीन हर बात में मनसा वाचा कर्मणा दुख की प्राप्ति में रहते हैं, और जो अधिकारी है वे अधिकार के नशे और खुशी में रहते हैं, और खुशी के कारण सुखों की संपत्ति उन्हों के गले की माला के रूप में पहनाई हुई होती है। सत्युगी सुखों का पता है?
सत्युग में खिलौने कैसे होते हैं? वहाँ रत्नों से खेलेंगे। आप लोगों ने सत्युगी सुखों की लिस्ट और कलयुगी दुखों की लिस्ट तो लगाई, लेकिन संगम के सुखों की लिस्ट बनाएंगे तो इससे भी दुगना हो जाएगा। वही सत्युगी संस्कार अभी भरने हैं। जैसे छोटे बच्चे सारा दिन खेलने में ही व्यस्त रहते, मस्त रहते, कोई कोई भी बात का फिक्र नहीं रहता। इसी रीति हर वक्त सुखों की लिस्ट, रत्नों की लिस्ट बुद्धि में दौड़ाते रहो अथवा इन सुखों सुखों रूपी रत्नों से खेलते रहो। कभी भी ड्रामा के खेल में हार ना हो। अभी तो कहाँ कहाँ हार हो भी जाती है। बाप दादा का स्नेह बच्चों से कितना है? बाप दादा का स्नेह अविनाशी और बच्चों का स्नेह भी कैसा, कभी कैसा तो कभी कैसा रहता है, एक रस नहीं है। कभी तो बहुत स्नेह मूर्त देखने में आता है, कभी स्नेह की मूर्ति के बजाय कौन सी मूर्त दिखाई देती है? वह तो स्नेही है, वह तो संकटमयी। अपने मूर्त को देखने के लिए अपने पास क्या रखना चाहिए? दर्पण। दर्पण हर एक के पास है। अगर दर्पण होगा तो अपना मुखड़ा देखते रहेंगे और देखने से भी जो भी कमी होगी उसको भरते रहेंगे। अगर दर्पण ही नहीं होगा तो कमी को भर नहीं सकते। इसलिए हर वक्त अपने पास दर्पण रखना। लेकिन यह दर्पण ऐसा है जो आप समझेंगे कि हमारे पास है, परंतु बीच-बीच में गायब भी हो जाता है। जादू मंत्र का दर्पण है, एक सेकंड में गायब हो जाता है। दर्पण कैसे अविनाशी कायम रह सकता है? उसके लिए मुख्य क्वालिफिकेशन कौन सी होनी चाहिए? जो अर्पणमय होगा उसके पास दर्पण रहेगा, अर्पण नहीं तो दर्पण भी अविनाशी नहीं रह सकता। दर्पण देखने के लिए पहले अपने को पूरा अर्पण करना पड़ेगा, जिसको दूसरे शब्दों में सर्वस्व त्यागी कहते हैं। सर्वस्व त्यागी के पास दर्पण होता है। अव्यक्त मिलन भी वही कर सकता है जो अव्यक्त स्थिति में हो। वर्तमान समय अव्यक्त स्थिति में ज़्यादा कमी देखने में आती है। दो बातें, दो, दो बातों में तो ठीक है, बाकी तीसरी बात में कमी है। एक है कथन, दूसरा है मंथन। यह दोनों बातें तो ठीक है, यह दोनों सहज है। तीसरी बात कुछ सूक्ष्म है। वर्तमान समय रिजल्ट देखते हैं, मंथन से कथन ज़्यादा है। बाकी तीसरी बात कौन सी? एक होता है मंथन करना, दूसरा होता है मगन रहना। वह होती है बिल्कुल लवलीन अवस्था। तो वर्तमान समय मंथन से भी ज़्यादा कथन है। पहले नंबर में उसमें विजयी है, दूसरे नंबर मंथन में, तीसरा नंबर मगन अवस्था में। इस अवस्था की कमी दिखाई पड़ती है जिसको भरना है। जो मगन अवस्था में होंगे उन्हों की चाल चलन से क्या देखने में आएगा?
अलौकिकता और अतीन्द्रिय सुख। मगन अवस्था वाले का यह गुण हर चलन से मालूम होगा। तो यह जो कमी है उसे भरने की तीव्र पुरुषार्थ करना। पुरुषार्थ तो सभी है, पुरुषार्थी तो सभी है, तब तो ये यहाँ तक पहुँचे हैं। लेकिन अभी पुरुषार्थी बनने का समय नहीं है, अभी तीव्र पुरुषार्थी बनने का समय है। तीव्र पुरुषार्थी और बनेंगे पुरुषार्थी तो क्या होगा? मंजिल से दूर रह जाएंगे। अभी तीव्र पुरुषार्थी बनने का समय चल रहा है। इससे जितना लाभ उठाना चाहिए उतना उठाते हैं वह नहीं, वह हर एक को चेक करना है। इसलिए कहा कि अपने पास हरदम दर्पण रखो तो कमी का झट मालूम होगा। अपने पुरुषार्थ को तीव्र करते आगे चलते रहेंगे। अच्छा, आज कुमारियों की सर्विस की तिलक का दिन है। जैसे आप लोगों के म्यूजियम में ताजपोशी का चित्र दिखाया, लेकिन आपकी सर्विस के तिलक के दिवस पर देखो कितनी बड़ी सभा इकट्ठी हुई है, इतनी खुशी होती है। लेकिन यह याद रखना, जितने सभी के आगे तिलक लगा रहे हो इतने सभी आप सभी को देखेंगे। सभी के बीच में तिलक लग रहा है, यह नहीं भूलना। इतना हिम्मतवान बनना है। इस तिलक की लाज रखनी है। तिलक की लाज माना ब्राह्मण कुल की लाज। ब्राह्मण कुल की मर्यादा क्या है सुना या ना? जो ऐसे पुरुषोत्तम बनने की हिम्मत वाले हैं वह तिलक लगा सकते हैं। यह तिलक साधारण नहीं है। वहाँ भी इतनी सारी सभा देखेगी। आप सभी ब्राह्मण इकट्ठे हुए हो कन्याओं की सर्विस के तिलक पर। सर्विस करने वालों को एक विशेष गुण का अटेंशन रखना पड़ता है। जो ऑलराउंड सर्विस करने वाले होते हैं उन्हों के विशेष इस बात पर ध्यान रखना है कि कैसे भी स्थिति हो लेकिन अपनी स्थिति एक रस हो, तब ऑलराउंड सर्विस की सफलता मिलेगी। दूसरा नंबर ट्रेनिंग क्लास जिन कुमारियों का चलना है उन सभी को बाप दादा ने टीका दे मुख मीठा कराया और बोले, आज सभी के नैनों द्वारा मुलाकात कर ली। दूर होते हुए भी यथा योग्य यथाशक्ति बाप दादा के नज़दीक है ही। बल कोई कितना भी दूर बैठा हो लेकिन अपने स्नेह से बाप दादा के नैनों में समाया है। इसलिए नूरे रत्न कहते हैं। नूरे रत्नों से आज नैनों की मुलाकात कर रहे हैं। एक दो से सभी प्रिय है। साकार में समय प्रति समय बच्चों को यह सूचना तो मिलती रहती है कि ऐसा समय आएगा जो सिर्फ दूर से ही मुलाकात हो सकती है। अब ऐसा समय देख रहे हो, सभी की दिल होती है और बाप दादा की भी दिल होती है, लेकिन समय अब बदल रहा है। समय के साथ वह वह मिलन का सौभाग्य अब नहीं रहा। इसलिए अब अव्यक्त रूप से ही सभी से मुलाकात कर रहे हैं। अच्छा, सभी को नमस्ते और विदाई। ओम शांति।